गुलमर्ग प्रकर्ती का हसीन तौफा हर परेटक का सपना होता है कि एक ना एक बार कश्मीर की इस संदरवादी के मज़े जरूर ले यहां के हरे भरे धलान पूरे सार परेटकों को अपनी और खीचते हैं क्या आपको पता है कि गुलमर्ग सिर्फ बरफ से ढगे पाड़ों का शहर ही नहीं है बलकि यहां विश्व का सबसे बड़ा गॉल्फ कोर्स भी है और देश का प्रमुक्स की रिजॉर्ट भी यहीं पर है गुलमर्ग बॉलिवुड के सबसे पसंदिदा शूटिंग लोकेशन में से भी एक है गुलमर्ग में जहां जहां तक नजरे जाती हैं वहां वहां पर कफेद वबर सिर्ण की पहाड़ होते हैं और सफीद रंग खुद में शांती का सूचक है तो आप यह समझ सकते हैं और अंधाजा लगा सकते हैं कि गुलमर्ग में कितनी शांती होगी तो आईए और चली आज हम इसी सौंदरे की सैर पर चलते हैं जहां आप भी अपने आपको यह कहने से नहीं रुख पाएंगे कि गर फिर दौस पर रोई जमीन अस हमी अस्तो हमी अस्तो हमी अस्तो हमी अस्तो इसका मतलब है कि अगर धर्दी पर कहीं स्वर्व है तो वो यहीं है यहीं है यहीं है हर एक बंदा अपने जिन्दकी में किसी ना किसी परेशानी से बहुत परेशान है और खुद को शांती देना चाहता है यदि आप भी उनी में से एक हैं तो गुलमर्ग जाएए और खुद को प्रकत्ती की गोद में छोड़ कर देखिए और तब आपको सुकून ना मिले तो कहना अब हम आपको मिलवाने जा रहे हैं गुलमर्ग के कुछ ऐसे अदबुत वाक्याओं से जो गुलमर्ग की खुबसूरती में चार चांत लगा रहे हैं और आपको अपनी और आकशित करेंगे ही करेंगे तो दोस्तों आपको सबसे पहले मिलवाते हैं गुलमर्ग के स्की एरिया से श्री नगर से लगभग 35 किलोमेटर दूर गुलमर्ग का हिल रिजॉर्ट जो हिमाले के पीर पांजाल परवश रेने का हिस्सा है यहां भारी मात्रा में बरफबारी होने की वजह से यह जगया परेटको और निवासियों का मनपसंद स्की एरिया बन गया है अब मिलवाते हैं आपको अगले वाक्या से जो है गॉल्फ कोर्स समुदर से लगबग 2650 मेटर की उचाई परस्थित गुल्बर्ग का गॉल्फ कोर्स दुनिया का सबसे ऊजा ग्रीन गॉल्फ कोर्स है तीसरा वाक्या अफरवात पीक परेटको का सबसे पसंदिदा परेटक स्कल अफरवात पीक है गुलमर्ग से लगबग 13 किलोमीटर की दूरी परसित है बरब से धके हुए ये पाहाड पाकिस्तान से साथ लगे हुए लाइन ओफ कंट्रोल एलोसी के काफी नज़्दीख है अब मिलवाते हैं आपको चौथे वाक्या से खिलन मार्ग खिलन मार्ग गुलमर्ग में स्थित एक छोटी सी घाटे है जो ठंड में गुलमर्ग में स्किंग करने के लिए सबसे बहतरीन जगे है बसंत रितों में इस घाटे का नजारा देखने लायक होता है पूरी घाटी हरे भरे घास से भढ़ जाती है और हरे भरे खास के चारो तरफ परवश्ट्रेनिया का सबसे खुबसुरत नजारा कश्मीर की घाटे का सबसे अगवत नजारा होता है पांचवा वाक्याश तंगमार्ग बारामला जिले में सित तंगमार्ग गुलमर्ग से लगभग 13 किलमेटर की दूरी परस्तित है या पूरे शेत्र में हैंडी क्राफ्ट के कामों की वज़ा से प्रसिध है छटा वाक्याश गुलमर्ग बायोस्फियर रिजर्ग गुलमर्ग बायोस्फियर रिजर्ग कई लुक्त होते जा रहे जीवों को आवास कल है यहां आपको कई अज्यात किस्म के पेट पौदे भी देखने को मिलेंगे यदि आप हमारी दीवी जानकारी को पसंद कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्स्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलेगा अगले वाक्याश की तरफ अलपाथर जीव चीड और देवदार के पेडों से घिरी है जीव अफरवाद चोटी के नीचे स्थित है इस खूबसूरज जीव का पानी मध्य जून तक परफ बना रहता है अगला वाक्या स्टॉबेरी घाटी गर्मे के मौसम में आप यहाँ आकर ताजी स्टॉबेरी के भड़बूर मजे ले सकते हैं तोस्तों यदि आप बे इंतिहां खूबसूरती को महसूस करना चाहते हैं तो गुलमर्क जरूर चाहिएगा इसी तरह से और जानकारी पाने के लिए हमसे जोड़े रहिए थैंक्यू दोस्तों